इस Serengeti Migration को जो हम डिस्कस कर रहे हैं, इसमें जो है वो हम इस पिक्चर के अंदर जो है वो बहुत सारे फैक्ट्स देख सकते हैं। पहली बात तो जो आपको बताई, वाइल्ड बीस्ट जो कि एक जो है वो एंटीलोप है, वो तकरीबन 1.5 टू 1.7 मिलियन जो वाइल्ड बीस्ट हैं ये इस एनुअल माइग्रेशन का जो है वो हिस्सा होते हैं। माइग्रेशन स्टार्ट यहाँ से होती है, नोग्रो गोरो कंजर्वेशन एरिया से। ये तंजानिया के अंदर जो है वो वाक़ है। ये इस Serengeti जो है वो नेशनल पार्क का जो है वो इस सदर्न साइड के ऊपर हिस्सा जो है वो है। यहाँ पे छोटी जो है वो घास होती है, उस घास के ऊपर जो है ये गुजारा कर रहे होते हैं। और इसमें तकरीबन जो है वो दो लाख से ढाई लाख जो ज़ेबराज हैं वो इस माइग्रेशन का जो है वो हिस्सा होते हैं। इसमें तकरीबन थ्री साढ़े तीन लाख के करीब जो हैं गज़ाल्स, जिसमें ग्रेट गज़ाल्स भी जो हैं वो शामिल हैं, वो इस माइग्रेशन का हिस्सा होते हैं। उसमें जो है वो ट्वेल्व थाउजेंड ईलैंड एंटीलोप्स जो हमने देखे थे वो इस माइग्रेशन का जो है वो हिस्सा होते हैं। अब ये माइग्रेशन में जो है वो कुछ पॉइंट्स, कुछ जो जगह हैं वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है। इस पिक्चर के अंदर हम एक चीज़ देख सकते हैं, एक यहाँ पर कैंप है, ये है मोरो कॉपीजीज, यहाँ पर कैंपिंग की जाती है। फिर जो है वो वेस्टर्न कॉरिडोर, यहाँ पे कैंपिंग की जाती है। फिर उसके बाद जो है वो ट्रोंगो है, यहाँ पे कैंप किया जाता है। और उसके बाद ये अ, मसाई मारा गेम रिजर्व है जो कि कीनिया के अंदर वाक़ है। अब माइग्रेशन जो स्टार्ट हो रही है वो यहाँ से हो रही है और ये आगे इस तरह से जो है वो चलती चली जा रही है। ये ग्रुमाटी जो रिवर है इसको भी इन्होंने क्रॉस करना है, इस रिवर को क्रॉस करना है, यहाँ पर जाना है। साथ साथ अगर आप देखिए, और ये यहाँ पर जाकर फिर इस हिस्से में इसने जो है कीनिया का ये जो गेम रिजर्व है, मसाई मारा गेम रिजर्व, ये यहाँ से जो है वो दोबारा इसने अपनी जो है सदर्न हिस्सा है वहाँ पर आना है। फिर इस जो पिक्चर के अंदर हमें नज़र आ रहा है वो वहाँ पे जो टाइम है कि जो मार्च और दिसंबर है वो ये यहाँ पर पाए जाएंगे। जून जुलाई जो है वो इन जो है वो ये जानवर यहाँ तक जो है वो माइग्रेट कर कर आएंगे। अगस्त और नवंबर में ये यहाँ से यहाँ पर माइग्रेट करके जाएंगे और उसके बाद नवंबर से ये दोबारा यहाँ पर जो है वो माइग्रेट करेंगे। तकरीबन ये 500 माइल्स का जो है वो जो रास्ता है वो तय करते हैं। और ये एक जो है वो कॉन्टीन्यूसली क्लॉकवाइज जो है वो एक मूवमेंट है जो कभी भी रुकती नहीं है, चलती रहती है, होती रहती है। इसको जो है वो जो उसकी इंस्टिंक्ट है एनिमल्स की वो जो है वो इसको जो है वो लीड करती है। इसमें यहाँ पर जो फरवरी का सीज़न आता है, जनवरी टू फरवरी का सीज़न जो है वो वाइल्ड बीस्ट ये यहाँ पर पाए जा रहे हैं, ये ज़ेबराज यहाँ पर पाए जा रहे हैं। ये a little bit dry season होता है, लेकिन thanks God के वहाँ पे चूँकि स्ट्रीम्स वगैरह हैं और वहाँ पे शॉर्ट ग्रासेस जो हैं वो उग जाती हैं, तो इस शॉर्ट ग्रासेस को खा के ये जो हर्बीवोर जानवर हैं ये तकरीबन जनवरी टू मार्च तक का जो अपना टाइम पीरियड है वो यहाँ पर गुजारते हैं। और इस दौरान जो है जो बड़ी एक अमेजिंग जो चीज़ है वो ये है कि ये यहाँ पर जो है वो ना सिर्फ ये जनवरी टू मार्च का जो टाइम पीरियड है वो गुजारते हैं, बल्कि फरवरी में जो है वो बहुत सारे जो यंग क्लव्स होते हैं उनकी जो है पैदाइश होती है और तकरीबन जो है वो पाँच लाख के करीब जो है वो क्लव्स वो पैदा होते हैं दो से तीन जो है वो हफ्तों के दरमियान। और ये इसको जो है वो सिंक्रोनाइज्ड बर्थिंग पैटर्न कहते हैं, जो दुनिया में और कहीं हमें नज़र नहीं आता, किसी और एनिमल्स के अंदर नज़र नहीं आता कि दो तीन हफ्तों के अंदर जो है वो इतने जो है before the start of migration जो है वो इतने जो है न्यू बॉर्न्स जो है वो पैदा हो जाए। और फिर ये जो न्यू बॉर्न्स होते हैं ये जो है वो चंद लम्हों के बाद कुछ जो है वो घंटे के अंदर अंदर अपने पाँव के ऊपर खड़े हो जाते हैं। अब इसके साथ साथ जो है इसी जगह बहुत सारे प्रीडेटर्स जो हैं, लॉयंस, चीताज वगैरह जो है, सो जो स्पॉटेड हाइना है स्पेसिफिकली, वो जो है वो इसका बहुत खुशी से शिकार करता है, इस वाइल्ड बीस्ट का वो यहाँ पाया जाता है। तो जो यंग वंस होते हैं, जो भी कमज़ोर होते हैं, वो उन्होंने जो है वो स्पॉट किए होते हैं कि इनके ऊपर जो है वो हमला करना है, क्योंकि उनको बड़े जो है वो वाइल्ड बीस्ट पे नज़र आ रहे होते हैं, मिडल एज के भी नज़र आए होते हैं और बिल्कुल यंग वंस भी जो है वो नज़र आ रहे होते हैं, तो उनको घेर लेते हैं और उसका जो है वो शिकार करते हैं। इस तरह उनके भी ज़िंदा रहने का जो है वो एक ज़रिया जो है वो बन जाता है। और जो है ये तकरीबन जो है वाइल्ड बीस्ट का जो गेस्टेशन पीरियड होता है ये 250 टू 260 डेज़ का होता है। तो ये जो इनकी गेस्टेशन पीरियड है वो अप्रैल से स्टार्ट होता है और इस पूरे जो है वो हिस्से में मार्च के बाद यहाँ से स्टार्ट होगा और इस पूरे जो है दोबारा इस सर्कल को कंप्लीट करके यहाँ आकर वो जो एक सिंक्रोनाइज्ड बर्थिंग है वो यहाँ पे क्लव्स जो हैं वो पैदा होंगे और जो है वो पाँच लाख क्लव्स का जो है वो दो या तीन हफ्तों के अंदर पैदाइश एक मिरेकल ही है नेचर का, इसके अलावा तो हम और कुछ नहीं कह सकते हैं। तो मई के अंदर जो है वो तकरीबन जो है वो रेन चूँकि एंड हो जाती है। रेन जो है बेसिकली जो लास्ट दिसंबर होता है वहाँ से स्टार्ट होती है और जो है यहाँ पर घास उगना शुरू होती है इस हिस्से में, तो ये जो है वो माइग्रेट करके यहाँ पर आते हैं। मई में जिस वक्त ये जो है वो रेन एंड हो जाती है तो ये जो है वो आगे की तरफ मूव कर रहे होते हैं, इस वेस्टर्न कॉरिडोर की तरफ जा रहे होते हैं।
जून तक इन्होंने इस जो है ग्रुमोटी रिवर तक जो है वो पहुंचना होता है। उसके बाद जुलाई में इस जो है वो ग्रुमोती रिवर है इसको क्रॉस करना है। अब ये ख़तरनाक तरीन हिस्सा है। ये अक्सर आप लोगों ने जब हम, अ, डिस्कवरी या वाइल्ड लाइफ या एनिमल प्लानट देखते हैं तो हम देखते हैं एक मगरमच्छ ने बड़े से ज़ेबरे को पकड़ लिया, मगरमच्छ ने बड़े सारे जो है वो एक एंटीलोप को पकड़ लिया। दर हकीकत ये वो ग्रुमोटी रिवर है जिस वक्त ये वाइल्ड बीस्ट जो है उसको क्रॉस कर रहे होते हैं, उसके अंदर छलांगें लगा रहे होते हैं, तो वो मगरमच्छ वैसे ही पहले ही वहाँ पर इंतज़ार में होते हैं कि ये हमारी खुराक जो है वो आ रही है। तो ये एक बड़ा खूबसूरत, और यहाँ देखें आप इस वेस्टर्न, ये वेस्टर्न कॉरिडोर का हिस्सा है, यहाँ कैंपिंग का, का जो है वो इंतज़ाम भी होता है। मतलब ये कि एक ये बड़ा खूबसूरत सफारी अट्रैक्टिव पॉइंट है उस चीज़ को कैप्चर करने के लिए कि ये जो है वो कब, अ, जो है वो यहाँ से गुजरेंगे, कितने गुजर जाएंगे, कितने जो है वो शिकार हो जाएंगे। तो ये जो है वो एक सफारी अट्रैक्शन है। या यहाँ पर जो है वो इन प्लेन्स के अंदर जहाँ पे ये वाले प्लेन्स हैं, यहाँ पर ज़ेबराज भी हैं, वाइल्ड बीस्ट भी हैं। इस एरियाज़ के अंदर जो है वो उनकी, अ, जो एक नॉर्मल एक्टिविटी है जिसमें बर्थ है, जिसमें उनके घास का चरना है, यहाँ पे कैंप जो लगाया जाता है उस, अ, कैंप के अंदर जो है इन तमाम चीज़ों को, अ, जो है रिकॉर्ड करने की, अ, या कैंपिंग जो लोग करते हैं, अ, जो कि, अ, वाइल्ड लाइफ, अ, अ, जो है वो स्पेशलिस्ट होते हैं, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स होते हैं, वो यहाँ पे कैंपिंग के अंदर उन, अ, जानवरों की पिक्चर्स और उनकी जो है वो डॉक्यूमेंट्रीज जो है वो बनाते हैं। जिस वक्त जो है ये, अ, जो है, अ, वेस्टर्न कॉरिडोर से ये यहाँ से इस ग्रुमोती रिवर को क्रॉस करता है, तो फिर अगेन जो है ये आगे जो है अगस्त नवंबर में दोबारा थोड़ी सी जो है बारिश इस जगह पर होगी, तो ये यहाँ पर मूव करेंगे। इन द मीन टाइम फिर मारा रिवर जो है वो आ जाता है। इस रिवर को भी क्रॉस करना है इन्होंने और जो है इसमें भी अपनी बचत को जो है वो उन्होंने मद्देनज़र रखना है। इन्हीं जो है वो रिवर्स के दरमियान इन्हें हिप्पोपोटामस भी नज़र आएंगे, कोई उनके ऊपर भी हमला करता है। तो फिर, अ, जो है ये इस मारा रिवर, रिवर को क्रॉस करके इस मसाई, अ, मारा जो गेम रिजर्व है कीनिया का, वहाँ थोड़ा सा टाइम गुजार के दोबारा जो है ये अपने इस, अ, जो है वो तकरीबन, अ, दिसंबर से जो है जनवरी के दौरान ये यहाँ पर अपना जो बेस कैंप है यहाँ पर पहुँच जाते हैं। इस तरह से जो है वो एक क्लॉकवाइज मूवमेंट भी हो रही है और जो है वो इस इकोसिस्टम के अंदर जो है वो अपना रोल भी प्ले कर रहे हैं। ये जहाँ, अ, मरू कोपचीज़ है, यहाँ पर जो है वो बेसिकली कुछ ज़मीन, अ, प्लेन एरियाज़ ऐसे हैं जैसे साथ में टीले बने हुए हैं, तो टीले जहाँ बने हुए हैं वहाँ पे प्रीडेटर्स बहुत सारे हैं, वहाँ पे चीता है, लॉयन है, वहाँ पे ये हाइनाज है जिन्होंने जो है वो इनको, अ, खाना है। इसको जो है वो हम कुछ गूगल पे भी जो है खूबसूरत से इसके नज़ारे देखते हैं।
यहाँ पर हमें जो है वो भी नज़र आते हैं। ये देखिए, ये जो है वो हमारे पास जो है वो मोरू कोपजीज जो है वो जो है वो लैंडस्केप है। ये इस तरह से ये लैंडस्केप है। ये यहाँ पर जो है वो इसके ऊपर आपको जो है वो शेर वगैरह, चीता वगैरह नज़र आएगा जो अपने प्रीडेटर को उसने जो है वो फिक्स किया हुआ है कि किसने उसको खाना है। और ये जो है वो चीते का निशाना एक जो है वो वाइल्ड बीस्ट बन गया है, क्योंकि उन्होंने जो है वो ज़िंदा रखना है। ये चीता नहीं, बेसिकली लेपर्ड है। और यहाँ पर जो है ये यहाँ पर देखिए, ये वाला वो हिस्सा है जहाँ पे ओपन सफारी का जो है वो रीजन है। इस ओपन सफारी में, इस ओपन जीप्स के अंदर जो है वो जाकर जो है वो एलिफेंट्स या लॉयंस या इन ज़ेबरास की जो है वो एक्टिविटी देखी जा सकती है। यहाँ पर जो है ये ज़ेबरास जो बहुत खूबसूरत लगते हैं, ढेर सारे आ, किसी रिवर पे पानी पीने के लिए खड़े हुए हैं और फिर उसके बाद रेवड़ की सूरत के अंदर जो है वो आगे की तरफ जा रहे हैं। और एक जो कुदरत ने इनको एक चीज़ जो दी हुई है कि ये जो ब्लैक स्ट्रिप्स और उसके बाद वाइट स्ट्रिप्स, ये इनको बेसिकली हीट से बचाने के लिए जो है वो नेचर ने इनको ये एक प्रोविज़न जो है वो दी हुई है। तो यहाँ पर ये आप एक और नज़ारा देख सकते हैं इस Serengeti जो है वो माइग्रेशन का। इसमें बहुत सारे रेप्टाइल्स भी हैं जो नी, नीचे हैं और बहुत सारे इवन वुल्चर्स यहाँ पर पाए जाते हैं और वो इंतज़ार कर रहे होते हैं कि कब जो है वो हाइना किसी का शिकार करे और उसकी जो बची कुची बाकियात हैं वो उसको खा जाएं, और वो बहुत जल्द उन बाकियात को खा जाते हैं। इस तरह ये नेचर में जो है वो सफाई का आंसर और वो जो डेड रिमेन्स रह गए हैं उसको जो है वो खा के एक और स्पीशी जो अपने ज़िंदा रहने का जो है वो इंतज़ाम करती है। तो गोया एक कॉम्प्लेक्स सा, एक खूबसूरत सारा, एक अभी तक बहुत सारे जिसके फैक्ट्स जो हैं वो छुपे हुए हैं और शायद और भी बहुत कुछ जो है वो समझ हमें जो है वो आए, वो अभी तक जो है इस माइग्रेशन को जो है वो डिस्कस किया जाता है। ये एक wonders, one of the nature's wonders है जो कि हम देखते हैं। इस जो है वो ग्रोमोती रिवर को जिस वक्त क्रॉस करते हैं तो ये wild beast, look at this कि किस कदर जो है वो तादाद में है। ये 1.5 मिलियंस यानी कि लाखों की तादाद में जो है वो आ रहे हैं, इन्होंने इसको क्रॉस करना है। अब इस दौरान जो है यहाँ पर जो है वो कुछ उसका शिकार भी बन जाते हैं, क्रोकोडाइल्स का शिकार बन जाते हैं। ये इस तरह से ये यहाँ पर जो है इन्होंने इस रिवर को क्रॉस कर लिया, यहाँ पर आगे चले गए रिवर को क्रॉस करते हुए, और जो है किस तरह से पानी के स्प्लैशेस ज़रा देखिए। तो ये जैसे ही पानी के स्प्लैशेस नज़र आते हैं, ये यहाँ से कूद कूद कर जो है ये यहाँ से कूदेगा यहाँ पर और उसके बाद यहाँ पर कूदेगा। ये इनकी ज़िंदगी का हिस्सा है जो इन्होंने आगे जाना है, और इसको जो चीज़ स्टिमुलेट करती है वो दर हकीकत इनका सर्वाइवल है कि इन्होंने ज़िंदा रहना है, खा कर ज़िंदा रहना है। तो ये जो एक वाइल्ड के अंदर जो फिनोमेना है, जो कि एक बड़ा खूबसूरत इवेंट है, ये हम तंजानिया में जो है वो जाके देख सकते हैं। और बहुत सारी जो गेम रिजर्व्स हैं, बहुत सारे एरियाज़ हैं वो प्रोटेक्टेड हैं, वहाँ पे हंट भी जो है वो किया जाता है जहाँ पे गेम रिजर्व्स वगैरह हैं, और जो है साथ में इन एनिमल्स को जो है वो देखा भी जाता है। फिर इन्हीं एनिमल्स को जो है वो लाकर हम मुख्तलिफ़ मुल्कों में कैप्टिविटी में ज़ू में रखते हैं, वहाँ की खूबसूरती का बायस बनते हैं। पता चलता है ये जो है वो ज़ेबराज, ये जराफ्स, ये लॉयंस, ये लेपर्ड्स, ये चीताज जो हैं यहाँ ख़त्म हो गए, ये राइनोसरस जो है यहाँ ख़त्म हो गया है, हिप्पोपोटामस जो है वो ख़त्म हो गया, लेकिन ये अफ्रीका में जो है वो पाए जाते हैं और हम अपने मुल्कों के अंदर जो है उनको सिर्फ ज़ू के अंदर जो है वो देख सकते हैं। तो ये एक जो है वो नेचर का बहुत खूबसूरत नज़ारा है जो कि सर्वाइवल फॉर द फिटेस्ट और अपनी सर्वाइवल के लिए जो है वो पूरा साल जो है वो चलता रहता है। एक रेस्टलेस एक्टिविटी है, एक कॉन्टीन्यूस और कांस्टेंट एक्टिविटी है, और जो स्टिमुलस है इसका, जो इसमें डोमिनेंट फैक्टर है वो है रेनफॉल कब होगी, कहाँ होगी, कितनी होगी, और वहाँ पे घास होगा, उसको खाने के लिए उन्होंने हर ख़तरा जो है वो क्रॉस करना है। इस दौरान जो अहम बात वो ये कि तकरीबन जो है वो ढाई लाख के करीब जो वाइल्ड बीस्ट हैं, डेथ भी हो जाती है उनकी, कोई कमज़ोर हो गया है, कोई बीमार हो गया है, किसी का शिकार हो गया है, लेकिन इवन देन जब इनका एक ओवरऑल नंबर कैलकुलेट किया जाए तो दोबारा उतनी ही पॉपुलेशन जो है वो आ जाती है। और फिर इस पॉपुलेशन में वो जो एक सिंक्रोनाइज्ड बर्थिंग पैटर्न जो है वो इसकी पॉपुलेशन को दोबारा जो है वो मेंटेन कर देता है और फिर ज़िंदगी जो है वो अपनी तरफ रवां दवां हो जाती है। एक बहुत खूबसूरत इवेंट जो हम तंजानिया जाके देख सकते हैं। लेट्स होप कि कभी हमें भी मौका मिले इस ओपन सफारी का और जो है वो कभी शेरों से मुलाकात का, कभी ज़राफ़े को जो है वो देखने का। ज़राफ़े ऊंचे ऊंचे दरख्त के पत्ते खा लेते हैं, ये जो एंटीलोप्स हैं ये नीचे वाले जो है दरख्तों के पत्ते खा लेते हैं। यानी कि कोई चीज़ बेकार नहीं है कुदरत के कारखाने के अंदर, उसका कोई ना कोई फ़ायदा, कोई ना कोई उसका इस्तेमाल करने वाला वहाँ पे पाया जाता है।